हमारे आसपास कई प्रकार के पेड़ मौजूद हैं और यह वातावरण को संतुलित रखने में बहुत बड़ी भूमिका निभाते हैं। लेकिन क्या आपने कभी ऐसे पेड़ देखे हैं जिनके निचले हिस्से पर सफ़ेद रंग लगा होता है? और यदि देखे हैं तो आपके मन में यह सवाल तो जरूर आया होगा कि यह सफ़ेद रंग आखिर क्यों लगा होता है। चलिए हम आपको बताते हैं। पेड़ों के निचले हिस्से को सफ़ेद रंग से paint इसलिए किया जाता है क्योंकि पेड़ों में आमतौर पर दीमक लग जाती है, जिससे पेड़ नष्ट हो जाते हैं। दीमक से पेड़ों को बचाने के लिए paint किया जाता है जिससे वह सुरक्षित रह सके। इसके अलावा पेड़ों को paint करके उनकी सुरक्षा को बढ़ाया जाता है ताकि यह पता चल सके कि जिन पर सफ़ेद paint लगा है वह वन विभाग की नज़रों में है और उनकी कटाई नहीं की जा सकती। क्या आपने कभी पौधा लगाया है? कमेंट करके जरूर बताएं और इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।